Tahir Gora के शो बिला तकल्लुफ़ में मैं Haleema Sadia आपको खुश आमदीद कहती हूँ। आज ताहिर असलम गोरा के साथ बातचीत होगी इसराइल के गज़ा में जारी ऑपरेशन के हवाले से, कनाडा, अमेरिका, यूरोप और भारत की इसराइली सपोर्ट के हवाले से, चीन और रूस इसको कैसे देख रहे हैं और इस हवाले से भी कि अरब दुनिया इस मामले को कैसे डील करेगी और नीज़ पाकिस्तान के लोग इस मसला को कैसे देख रहे हैं। इसराइल ने गज़ा में अपना जंगी ऑपरेशन शुरू कर दिया है। अब तक लाखों शहरी डिस्प्लेस हो चुके हैं। यूएनओ अगरचे इसराइल से हाथ हल्का रखने की अपील कर रही है, मगर दुनिया के बड़े ममालिक माजी की तरह इसराइल से जंग बंदी का तकाजा नहीं कर रहे, बल्कि कनाडा, अमेरिका समेत इसराइल को Hamas के ख़ात्मे का ही मशवरा दिया जा रहा है। माजी से बिल्कुल मुख्तलिफ पॉलिसी शिफ्ट को आप किस तरह देखते हैं, इस पर तबसरा कीजिए।
देखिए, ये एक बहुत बड़ी पॉलिसी शिफ्ट है। इसराइल Hamas या इसराइल फ़लस्तीनियों के बीच अरसा दराज से मसाइल चल रहे हैं और आ, हर बार ऐसा होता था कि जैसे ही Hamas की तरफ से या हिज़बुल्लाह की तरफ से या जो बाकी जहादिये हैं उनकी तरफ से इसराइल पर मिज़ाइल फेंके जाते थे, छोटी सतह की जंग, बड़ी सतह की जंग, किसी भी सतह का जो कॉन्फ्लिक्ट होता था उसके बाद इसराइल को हमायत जनरली वेस्टर्न वर्ल्ड की मिलती थी। लेकिन फिर उसके बाद अमेरिका ख़ास तौर पर और यूरोपियन यूनियन भी इसराइल से ये मुतालबा शुरू कर देते थे कि जी सीज़ फायर करें, जंग बंदी करें। इस बार ऐसा नहीं है, ये बहुत बड़ी पॉलिसी शिफ्ट है। उसकी वजह ये है कि इस बार Hamas का जो टेररिज्म का एक्ट है वो अनप्रेसिडेंट है, यानी वो सेवेजरी, उनकी उनकी बर्बरियत, उनकी जो खौफनाकियत है वो इतनी शदीद है कि दुनिया हिल के रह गई है। अब अमेरिका के लिए भी, यूरोपियन यूनियन के लिए भी बहुत मुश्किल हो गया है, एक तो ख़ुद कन्विंस होना कि इन दरिंदों के ख़िलाफ़, मैं तो दरिंदे कहूँगा इनको, जिस तरह की कार्रवाई की है, कि इन दरिंदों के ख़िलाफ़ अब कैसे इसराइल को रोकें। और ख़ुद भी मगरबी दुनिया ये सोच रही है कि भाई इस इन दरिंदों को अब डील तो करना पड़ेगा ना, क्योंकि जिस लेवल की सेवेजरी इन्होंने की है उसके बाद वर्ल्ड की पॉलिसी शिफ्ट होना वो बड़ा नेचुरल है। अब वो सभी ये कह रहे हैं कि जी आप ख़ात्मा करें Hamas का। हत्ता कि आपने कनाडा की, हमारे देश की बात की, तो हमारा देश भी, अब कनाडा भी, इवन यहाँ की लिबरल सरकार है, प्राइम मिनिस्टर जस्टिन ट्रूडो, उनकी कैबिनेट बड़ी जिसे कहते हैं स्नीकी सी है और बड़ी वो स्लिपरी सी है। वो भी आज कुछ होते हैं, कल कुछ होते हैं, मगर इस मसला पे अभी तक वो भी फर्म हैं कि भाई Hamas का ख़ात्मा होना ज़रूरी है, क्योंकि बहुत आ, आ, मुश्किल बात हो गई है। आ, कल मैं सदर जो बाइडन का इंटरव्यू देख रहा था। सदर जो बाइडन ने जो बात की एक इंटरव्यू के दौरान, उनसे पूछा गया कि अब इसराइल का जो है ऑपरेशन, जंगी ऑपरेशन फ़लस्तीन में या गज़ा की पट्टी में बहुत शदीद हो गया है, तो क्या आप अभी भी हामी हैं कि Hamas का ख़ात्मा होना चाहिए? उन्होंने कहा एब्सोल्युटली, उन्होंने कहा एंटायर इनका ख़ात्मा होना चाहिए। ये ख़ात्मा हमने काफ़ी हद तक आइसिस की सूरत में देखा, ख़ात्मा किया अमेरिका ने, वेस्टर्न वर्ल्ड ने, चूँकि तंग आए हुए थे। लेकिन उस ख़ात्मे के बावजूद भी वो माइंडसेट तो ख़त्म नहीं हुआ, बल्कि आइसिस का वो जो माइंडसेट है वो Hamas ने अब फिर शो किया है। एग्जैक्टली वही माइंडसेट, छोटे छोटे बच्चों को जैसे वो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के साथ जिस तरह ज़्यादती हुई, जिस तरह वो छोटे छोटे बच्चों को नेज़ों पे चढ़ाया गया, बिल्कुल वैसा ही जो खौफनाक अमल है इन यजीदियों ने, मैं तो यजीदी कहूँगा जो मुसलमानों की टर्मिनोलॉजी उसको यूज़ करते हुए किया। और इन्होंने देखिए एक जंग होती है, Hamas की जंग भी रही इसराइल के साथ, मिज़ाइल फेंके, चलिए जी वहाँ से मिज़ाइल आए, वो बात किसी हद तक समझ आती है, वो भी गलत था, वो भी Hamas पहले भी टेररिज्म के एक्ट्स करता रहा, लेकिन ये जो सेवेजरी है, ये जो बर्बरियत है, ये दुनिया ने नहीं देखी, क्योंकि आइसिस खुफिया हाथ होते थे, लोग पहुंचते थे, बैत करते थे एक दूसरे के हाथों में, कोई एक वाज़ेह गवर्नमेंट नहीं थी। मगर गज़ा में तो Hamas की बाकायदा गवर्नमेंट थी। ठीक है, Hamas की एक्टिविटीज़ को पहले भी कनाडा के अंदर भी एक टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन के तौर पर देखा जाता था, लेकिन जो काम उन्होंने अब किया, अब कनाडा जैसा मुल्क भी जो बड़ा आ, मतलब पीस लविंग है और जो अपीजमेंट पॉलिटिक्स में भी आता है और जो पॉलिटिकल करेक्टनेस में भी हम कैनेडियन बहुत आगे हैं, तो वो फिर अल्टीमेटली यही कहते हैं नहीं जी नहीं, सबका मसला हल होना चाहिए। लेकिन इस बार Hamas ने अपनी ज़लालतों की वजह से कोई गुंजाइश नहीं छोड़ी और पूरी दुनिया की जो पॉलिसी शिफ्ट है वो हमें नज़र आ रही है।
मगरबी दुनिया के बाद दुनिया के तीन बड़े मुल्क भारत, चीन और रूस इस सारी सूरत हाल को कैसे देख रहे हैं, इस पर तबसरा कीजिए।
देखिए, भारत ने तो वाज़ेह तौर पर कहा कि हम गैर मशरूत तौर पर अनकंडीशनल इसराइल के साथ हैं। ये भारत की भी बहुत बड़ी पॉलिसी शिफ्ट है। भारत भी पहले हमेशा जिसे कहते हैं दो कश्तियों में ही पाँव रखे, क्योंकि दुनिया का डिप्लोमेटिक तकाजा भी होता है। मैं ब्लेम किसी को नहीं कर रहा। भारत भी पहले अच्छा जी ठीक है जंगबंदी करें, ज़्यादती इन्होंने भी की है, ज़्यादती उन्होंने भी की है, मगर इस बार अमेरिका जैसा मुल्क, कनाडा जैसा मुल्क अब एक ही तरफ खड़ा है। भारत भी अब एक ही तरफ खड़ा है, इसराइल के साथ खड़ा है। भारत ने कहा कि भाई हम आपके साथ हैं, क्योंकि इनफ इज इनफ, ये भारत का मैसेज है। अब दो जो दूसरे बड़े देश हैं उसी रीजन के, रूस और चीन भी, बहुत सारी थ्योरीज हैं। कहा जा रहा है कि रूस शायद ईरान को मदद कर रहा हो, क्योंकि ईरान तो वाज़ेह तौर पर Hamas के साथ है। तो हमें कोई ऐसे शवाहिद नज़र नहीं आते कि रूस मदद कर रहा हो। ठीक है, रूस के जो इसमें ये जो बहुत बड़ा तनाज़ा, बल्कि बहुत बड़ी जंग खड़ी हुई है इसराइल और Hamas की, इस तनाज़ा में रूस जो है वो फ़ायदा भी उठाना चाहेगा यूक्रेन के साथ जो उसकी जंग हो रही है, और या फिर जो वेस्ट के साथ उसके मसाइल चल रहे हैं। मगर रूस ने भी ठीक है जंग बंदी की बात की, काम डाउन होने की बात की, मगर Hamas की हमायत नहीं की, Hamas की मजम्मत ही की है रूस ने भी। और ये ज़रूर कहा है कि अब फरीकैन जो हैं मिल बैठें, मसले का हल निकालें। वो एक डिप्लोमेटिक लैंग्वेज भी होती है। और फिर रूस ऑफ कोर्स वैसा स्टैंड तो नहीं लेगा जैसा मगरबी दुनिया ले रही है। और फिर मोर ओवर ये भी है कि क्योंकि इसराइल ने यूक्रेन की हमायत की थी, तो रूस ज़ाहिर है इस बात से कोई खुश नहीं होगा। लेकिन ऐसा भी नहीं है कि रूस को इसराइल के ख़िलाफ़ जा रहा है, चूँकि रूस के इसराइल के साथ मरासम भी हैं, रूस इस मसाइल को भी समझता है। अच्छा, फिर चीन भी कोई इसराइल के ख़िलाफ़ तो नहीं जा रहा, चीन भी वही डिप्लोमेटिक लैंग्वेज यूज़ कर रहा है कि जी अपने आप को ज़रा रोक के रखें, जंग को ज़्यादा ना बढ़ावा दें, हम समझते हैं कि मसाइल बड़े गंभीर हैं। चीन भी यही लैंग्वेज यूज़ कर रहा है। अच्छा, चीन का तो खैर इसराइल से कोई फड्डा भी नहीं है, चीन का Hamas से कोई दोस्ती वाला मामला भी नहीं है, लेकिन चीन भी हो सकता है कि जो वेस्टर्न वर्ल्ड के साथ उनके तनाज़ात चल रहे हैं उसकी रोशनी में दिल ही दिल में ये ख्वाहिश रखता हो कि ठीक है ये सब फंसे रहें, तो ठीक है इट वर्क्स फॉर मी लेकिन चीन भी कोई जहाद के हक में नहीं है। चीन भी अपने जहादियों को बहुत टफ टाइम देता है। जहाद एक ऐसी खौफनाक चीज़ है जिसके कोई भी अब हक में नहीं रहा। इवन हमने माजी में देखा अमरीकियों ने जहाद को इस्तेमाल किया रूसियों के ख़िलाफ़, उस वक्त के सोवियत यूनियन के ख़िलाफ़, लेकिन अब अमेरिका को भी जहाद के काफ़ी सबक मिल चुके हैं, जिसमें नाइन इलेवन सबसे बड़ा सबक है। तो भारत तो बहरहाल एक बहुत बड़ी पॉलिसी शिफ्ट है, अगर हम माजी के मुकाबले में देखें, बाकी देशों की भी पॉलिसी शिफ्ट है। रूस और चीन इसमें अपने जो वेस्ट के खल के ख़िलाफ़ उनके जो मसाइल चल रहे हैं या वेस्ट के उनके ख़िलाफ़ जो मसाइल चल रहे हैं, उनके उसमें से पॉलिटिकल कुछ फ़ायदे लेंगे, इंटरनेशनल स्ट्रेटजिकल फ़ायदे लेंगे, मगर ऐसा नहीं होगा कि वो इसराइल की मुखालफत करेंगे और Hamas की हमायत करेंगे। वो फ़लस्तीनियों के मसाइल पे बात कर सकते हैं, लेकिन इसके अलावा वो Hamas की हमायत वो भी नहीं करेंगे।
चलिए, अरब दुनिया बज़ाहिर इसराइल को पीछे हटने की अपील कर रही है, लेकिन इसराइल के ख़िलाफ़ उनका धमकी आमेज़ लहजा नहीं। तो आप अरब दुनिया के इस रिएक्शन को कैसे देखते हैं और इसके साथ साथ वेस्ट बैंक वाले फ़लस्तीनी ग्रोह इस मसला को कैसे देखते हैं?
देखिए, ये दोनों सवाल बड़े इंपॉर्टेंट हैं। पहले मैं वेस्ट बैंक के फ़लस्तीनी गिरोह की बात करता हूँ। अब ये प्रो पैलेस्टीनियन रैलीज हो रही हैं, बहुत शोर सोशल मीडिया पे मीडिया पे चल रहा है। मीडिया बहुत ज़्यादा जो लेफ्ट लीन के हैं, इस्लामिस्टों के हैं, वो फ़लस्तीनियों के हकूक़ की बात कर रहे हैं। इवन जो वेस्ट बैंक के फ़लस्तीनी हैं वो भी गज़ा के लोगों के हवाले से अपने कंसर्न शो कर रहे हैं और उनके कुछ लोग भी मर रहे हैं, वहाँ भी, भी कुछ प्रोटेस्ट हो रहे हैं वेस्ट बैंक में। मगर दर हकीकत वेस्ट बैंक वाले भी Hamas की तबाही चाहते हैं, क्योंकि उनका Hamas के साथ कभी भी अच्छा ताल्लुक नहीं रहा। Hamas असल में फ़लस्तीनियों के लिए सबसे ज़्यादा टेररिस्ट हैं। उन्होंने फ़लस्तीनियों की ज़िंदगी सुबह शाम अजीरन कर रखी है। ये अब बेचारे जो अनपढ़ फ़लस्तीनी हैं उनको अंदाज़ा नहीं है इस बात का।
तो ये जो पॉलिसी शिफ्ट है अरब ममालिक की, ये क्या वेस्ट बैंक के फ़लस्तीनियों के रवैये की वजह से है या ये इंटरनेशनल पॉलिटिक्स के चेंज, ग्लोबल चेंज की वजह से?
जी।
आप क्या इस पे सोचते हैं?
नहीं, देखिए, ये बातें मैं इसी तरफ आ रहा हूँ। ये काफ़ी मतलब इनमें उलझाव भी है और बड़ी वाज़ेह भी हैं दोनों दोनों एतबार से। मैं इसी तरफ आ रहा हूँ। देखिए, जो वेस्ट बैंक के फ़लस्तीनी है, पहले मैं इस बात को मुकम्मल करता हूँ। वो ठीक है फ़लस्तीनियों की बात करेंगे, गज़ा के फ़लस्तीनियों की बात करेंगे, मगर वो Hamas की कोई खुल के हमायत नहीं करेंगे। वेस्ट बैंक में भी Hamas के सपोर्टर मौजूद हैं, लेकिन वेस्ट बैंक वाले भी समझते हैं कि भाई ये जो Hamas वाला जो तरीक़ाकार है ये ठीक नहीं है। वन सेकंड, वो ये भी समझते हैं कि जो अब Hamas ने हद कर दी है, जिसे हम पंजाबी में कहते हैं आखिर दिखा दी है, इसके बाद उसकी हमायत खुल के नहीं की जा सकती। हाँ, फ़लस्तीनियों के मसाइल हैं, जो उनका ह्यूमन डिस्प्लेसमेंट हो रहा है, जो उनके मूवमेंट के अभी इश्यूज बने हुए हैं, उस पर वो भी ज़ाहिर है मतलब अपनी कंसर्न शो करेंगे पब्लिक कंजम्पशन के लिए भी और अपना एका भी दिखाएंगे। ज़ाहिर है ये सब कुछ तो करना पड़ता है। अब जो अरबों की सूरत है, जो आपके सवाल में दो सवाल थे, अब मैं पहले वाले हिस्से की तरफ आता हूँ। देखिए, अरबों के यहाँ पॉलिसी शिफ्ट कोई नई नहीं है, वो तो पॉलिसी शिफ्ट उनके यहाँ चली आ रही थी। आ, ऐसी जंगें भी हुई जिसमें जॉर्डन ने हिस्सा लिया, मिस्र ने हिस्सा लिया, इराक शाम भी इन्वॉल्व हुए, सऊदी अरब जैसे मुल्क भी वाज़ेह तौर पर मदद देते रहे फ़लस्तीनियों की। ये सब माजी की बातें हैं। अभी को दो दहाइयों से, for the past two decades, अरब धीरे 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 फ़लस्तीनी कॉज जो है, सो कॉल्ड कॉज, उसे पीछे हटना शुरू हो गए। उनका ये ख्याल था कि भाई ये करप्ट जो फ़लस्तीनी लीडरशिप है ये इस जंग में रहना चाहते हैं क्योंकि इस जंग की वजह से उनको फ़ायदे होते हैं, उनका जंगी कारोबार चलता है। वो ऑलरेडी इसे पीछे आ रहे थे। फिर ये जो अरबों के बहुत अच्छे तल्लुकात हो गए यूएई के, बहरीन के, इसराइल के साथ, अभी ये पाँच छः साल पुरानी बात है। तो उसके बाद तो ऑफ कोर्स पॉलिसी शिफ्ट दुनिया ने देख ली ना कि जब यूएई बहरीन साथ बैठ के, इवन सऊदी अरब के साथ तल्लुकात अब होने ही जा रहे थे, जिसकी वजह से हम बार बार कह रहे हैं, दुनिया भी कह रही है कि Hamas ने ये कार्रवाई की कि सऊदी अरब के साथ तल्लुकात ना हो, लेकिन सऊदी अरब अंदर से खुश तो नहीं है ना Hamas ने जो ये की है। अब ज़ाहिर है पब्लिक कंजम्पशन के लिए उनको फ़लस्तीनियों की बात करनी पड़ रही है, लेकिन अरब मुल्कों में से भी कोई रिस्पॉन्सिबल अरब मुल्क Hamas की हमायत नहीं कर रहा। अच्छा, अब ये है कि अरबों के लिए एक मसला है कि पहले ये होता था कनाडा, अमेरिका, यूरोपीय यूनियन, इंग्लैंड, वो जब ये जंग छिड़ती थी Hamas और इनकी, तो कुछ अरसे बाद ना फिर वो सब ये कनाडा अमेरिका जब कहना शुरू हो जाते थे कि भाई जंग को रोकें, ये बहुत हो गई बात, आ, अमन से बैठें, तो फिर अरबों को भी एक हौसला मिलता था कि वो अपनी जनता को भी खुश करने के लिए अमेरिका कनाडा का ढोल बजाएं, इधर से यूरोप और अमेरिका भी उनसे खुश रहेगा और उधर से अपनी जनता भी उनकी खुश रहेगी। इस बार अमेरिका और कनाडा और मतलब यूरोपियन यूनियन, ऑस्ट्रेलिया, कोई भी इसराइल को ये नहीं कह रहा कि जंग से बाज आओ, सब ये कह रहे हैं कि जाओ जाके Hamas का खात्मा करो। अब अरबों के लिए बड़ी मुश्किल हो गई, क्योंकि अरबों की अपनी जो सिक्योरिटी है, जो अपने इश्यूज हैं, वो वेस्ट के साथ जुड़े हुए हैं। अब वो कैसे आ, मतलब आ, वेस्ट के ख़िलाफ़ जाएं, एक तो ये मसला है। दूसरा, वो ख़ुद भी समझते हैं कि भाई Hamas जैसे जो ये स्टेक होल्डर हैं, इनकी तो हमायत की नहीं जा सकती। Hamas जैसे ग्रुप्स ये ख़ुद अरबों की रजीम्स के लिए सबसे बड़ा ख़तरा है। मिस्र में इन्होंने क्या हाल किया था।
फिर ये सऊदी अरब में हर वक्त आंखें लगाए बैठे होते हैं, जितने जहादी हैं, ये आइसिस वाले भी, Hamas वाले भी, कि किसी तरह सऊदी अरब में डिसरप्शन हो। तो वेस्टर्न वर्ल्ड से ज़्यादा, इसराइल से ज़्यादा, सबसे ज़्यादा कंसर्न है Hamas जैसे जहादी टेररिस्ट ग्रुपों से खुद अरब कंट्री, चूँकि वो सबसे ज़्यादा वल्नरेबल है। लेकिन उनको अपने जनता को, अपनी आवाम को तो कुछ ना कुछ पब्लिक कंजम्पशन करनी होती है ना। कहना होता है भाई हम अरब हम अरब हैं, अरबों के साथ हैं, फ़लस्तीनी आफ्टर ऑल अरब हैं, गरीब हाँ पॉलिटिकल सारे।
पॉलिटिकल
तो वो ये ये बहुत बड़ा मसला। अब जो अरब कंट्रीज़ हैं, वो मेरा ये गेस है, मैं ये समझ सकता हूँ एज एन एनालिस्ट, वो इस बात से खुश भी होंगे कि भाई ठीक है, हमें कहना तो पड़ रहा है इसराइल से कि भाई तुम ज़रा ये इंसानी हकूक़ की ज़्यादतियाँ ना करो, बाज आओ, कहने की हद तक ठीक है, धमकी तो कोई नहीं दे रहा ना। तो फिर वो भी सोचते हैं कि भाई हमें ये कहना तो पड़ेगा, लेकिन अगर इन Hamas वालों का अगर ख़ात्मा होता है तो thank you, क्योंकि आइसिस का जब ख़ात्मा हुआ तो सबसे ज़्यादा सुख का सांस तो सऊदी अरब ने लिया था।
पॉलिटिकल स्टेटमेंट्स तो देनी ही पड़ती हैं लीडर्स को, जो भी वहाँ के होते हैं।
यस,
पॉलिटिकल स्टेटमेंट्स और होती हैं, practical realities, ground realities different होती हैं।
बिल्कुल ऐसा ही है। तो अब वो ये पॉलिटिकल स्टेटमेंट बहरहाल चल रही है और यहाँ पे अब वो सुख का सांस ही ले रहे होंगे कि भाई ठीक है, एक दफ़ा तो इन Hamas वालों का ख़ात्मा किया जाए, और उस ख़ात्मे के लिए वो अंदर से उनको कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन पब्लिक कंजम्पशन के लिए जैसा आपने भी कहा वो ये बयानात दे रहे हैं। लिहाजा पॉलिसी शिफ्ट चूँकि वेस्टर्न वर्ल्ड की बड़ी हद तक आई, तो अब ये जो अरब ममालिक हैं वो भी फिर जाहिर है उसी पॉलिसी शिफ्ट को कहने की हद तक तो एग्री नहीं करेंगे, लेकिन अंदर से वो ऑन बोर्ड ही है।
चलिए, गज़ा में लाखों लोगों के लिए एक शदीद इंसानी बहरान पैदा हो गया है। मिस्र भी गज़ा के फ़लस्तीनियों को अपने मुल्क के अंदर दाखिल होने नहीं दे रहा। यानी ये तो इस वक्त बहुत बड़ी सिचुएशन है कि कोई इस्लामी मुल्क भी शायद इजाज़त नहीं दे रहा कि आप माइग्रेट करके उधर आ जाएं। इस सूरत हाल में इस इंसानी बहरान के बारे में आप क्या कहेंगे?
देखिए, बात यह है कि मिस्र तो ख़ुद अभी कुछ साल पहले मुस्लिम ब्रदरहुड के चुंगल में फंस गया था और बड़ी मुश्किल से मिस्र ने जान छुड़ाई है। अब जो वहाँ की गवर्नमेंट है वो ऑफ कोर्स किसी सूरत भी ये अफोर्ड नहीं करती कि Hamas वाले आएँ। अब ये जो गज़ा के फ़लस्तीनी हैं, अगर इनको बॉर्डर खोल दिया जाए, मिस्र का हो, जॉर्डन का हो या इस्लामी मुल्क इनको आने दें, तो पक्की बात है हज़ारों Hamas वाले भी इस ह्यूमन शील्ड में वो उन मुल्कों में चले जाएंगे और सबसे ज़्यादा मसला उन मुल्कों को होगा आने वाले सालों में।
तो चलिए इस इस पे मैं पकड़ लेती हूँ एक बहुत नब्ज़ जो कि एक मुश्किल सवाल है।
जी जी।
कनाडा की तरफ से अभी आ, उन्होंने कहा कि कुछ तैयारे भेजे गए हैं हेल्प के लिए, आप इस पे क्या कहेंगे?
देखिए, ये एक अलग बात है, मैं उसकी तरफ बाद में आऊँगा। ये ये एक इससे जुड़ा हुआ मामला नहीं है, मुझे नहीं नज़र आता। मुझे तो ये जुड़ा हुआ मामला ये नज़र आ रहा है कि मिस्र इनको अपने अंदर यानी इन फ़लस्तीनियों को दाखिल नहीं होने दे रहा। उसकी एक बड़ी वजह है कि मिस्र को अंदाज़ा है, जैसा मैंने अभी कहा, कि ये जहादी भी इन्हीं लोगों के साथ आ जाएंगे और ये दस बीस हज़ार जहादी अगर मिस्र, जॉर्डन में दाखिल हो गए तो उनके लिए एक अजाब बन जाएगा। और ये वही मिस्र है जिसको आज से गालिबन पंद्रह सोलह साल पहले इसराइल ने कहा था कि भाई ये गज़ा आप ही ले लें, ये गज़ा अपने मुल्क यानी इजिप्ट का हिस्सा बनाएं, इनको आप ही संभालें। तो उस वक्त उन्होंने इनकार कर दिया। उन्होंने कहा नहीं नहीं भाई, हमें ये जो है ना वो जो भेड़ों का छता वाला मामला नहीं चाहिए। ये तब की बात है जब Hamas वाले इतने खौफनाक टेररिस्ट नहीं थे, तब भी मिस्र ने इनको अपने अंदर नहीं लिया, तब भी जॉर्डन ने इनको अपने अंदर नहीं लिया। देखिए, बात यह है कि माजी में यासर अरफात हो, महमूद अब्बास हो, कोई भी हो, इन सब को इसराइल बड़ी लैंड, जो आज छोटी सी लैंड्स हैं वेस्ट बैंक और गज़ा की, ये जो बड़ी लैंड्स हैं वो ऑफर करता रहा, इन्होंने नहीं ली। इन इनका यही कहना था यासर अरफात साहब से, भाई हमें तो पूरा इसराइल ही चाहिए, ठीक है। तो वो पूरा इसराइल मांगते मांगते अब इनके पास दो छोटी छोटी पट्टियां रह गई, गज़ा की पट्टी, वेस्ट बैंक की पट्टी। अब ये वेस्ट बैंक की पट्टी को भी और ख़ास तौर पर गज़ा की पट्टी को इसराइल ने ऑफर किया अरब कंट्रीज़ को कि भाई आप आ जाओ, क्योंकि इसराइल ये चाहता था कि अरब कंट्रीज़ बहरहाल सोवरन स्टेट्स हैं, वो संभाल लेंगे इनको, इन भेड़ों के छतों को, लेकिन they never took never.
Never agreed with that.
अब जो है ये जो इंसानी बहरान जिसकी हम बात कर रहे हैं, अब ये इंसानी बहरान तो बिलाशुबा क्रिएट हुआ है। अब ये इंसानी बहरान जो है ये इनफैक्ट वहाँ पे बहुत शदीद है, लेकिन क्या किया जाए? आफ्टर ऑल गज़ा के लोगों ने ही वोट दिए हुए हैं ना Hamas को। ये कहा जाता है जी कि Hamas के तो इलेक्शन ही बड़े सालों से नहीं हुए, तो Gaza does not or do not represented by Hamas, ये मैं नहीं मानता।
बदकिस्मती से Hamas ने वहाँ पे माइंडसेट बना दिया हुआ है, एक जहादी माइंडसेट जो मेजोरिटी ऑफ द पब्लिक का बना हुआ है। वो मतलब अनपढ़ भी हैं, अनएजुकेटेड भी हैं, तो वो मतलब इतनी ये पेचीदा सूरत हाल है कि इंसानी बहरान अब वो है और दुनिया भी समझ चुकी है कि भाई इंसानी बहरान के ख़ात्मे के चक्कर में अब हम इसराइल को एक बड़े ऑपरेशन से नहीं रोकेंगे, क्योंकि दुनिया अब ये समझती है कि एक बार ये इंसानी बहरान तो पैदा हो ही गया, ये अब चलता रहे, कोई ना कोई कैंप लगा दिए उन्होंने इजिप्ट के बॉर्डर पे, जॉर्डन के पास भी, कि भाई ठीक है आप बैठ जाएं, बदकिस्मती से लोग भी मर रहे हैं, बदकिस्मती से और भी मरेंगे, मगर दुनिया ये चाह रही है कि अब कोशिश करके गज़ा का जो मामला है या तो मुकम्मल तौर पर Hamas का ख़ात्मा, वो तो पॉसिबल नहीं होगा, ये मैं आपको बता दूं, माइंडसेट रहेगा, लेकिन गज़ा जो है इसका नक्शा बदल जाएगा, यह फ़लस्तीन के पास नहीं रहेगा। ये अब चूँकि बाकी अरब मुल्कों ने गज़ा को कबूल करने से इनकार किया हुआ है, तो अब फिर जिसे कहते हैं ना, चाहते हुए या ना चाहते हुए भी इसराइल इसको अपने अंदर, मुझे लगता है अपने अंदर इसको ज़म कर लेगा। अब मैं आपके उस सवाल की तरफ आता हूँ जो कनाडा के हवाले से, तो कनाडा के जो वहाँ पे जो तैयारे, मेरी जो इन्फॉर्मेशन है, जा रहे हैं, वो इनफैक्ट जो कैनेडियन फंसे हुए हैं उनको लाने के लिए जा रहे हैं। कुछ वो ह्यूमन एड भी भेजेंगे इस हद तक, लेकिन अब कोई कनाडा इस सिलसिले में कोई ऐसा किरदार अदा नहीं कर रहा क्योंकि वहाँ कोई पीस कीपिंग की बात कर रहा हूँ, नो नो, क्योंकि कनाडा भी अब ऑन बोर्ड है इसराइल के साथ कि do and act and finish Hamas as much as possible.
बहुत सारे सर्कल्स में ये सवाल भी उठाया जा रहा है जो कि बहुत मेक सेंस करता है कि आखिर Hamas की दहशतगर्दी की सज़ा आम फ़लस्तीनियों को क्यों दी जा रही है?
देखिए, ये पेचीदा सवाल है और बहुत मीडिया पे ये सवाल चल रहा है, चलना भी चाहिए। दुख की बात यह है कि इस वक्त Hamas और इसराइल जंग की हालत में है। ये वाली जंग इसराइल ने नहीं शुरू की, ये वाली जंग एक खौफनाक घटिया टेररिज्म के साथ Hamas ने शुरू की है। और Hamas इसराइल के ख़िलाफ़ जो गया है वो फ़लस्तीनियों की, यानी गज़ा के फ़लस्तीनियों की नुमाइंदगी की बुनियाद पर गया है। ये ऐसे ही है कि जैसे अगर पाकिस्तान हिंदुस्तान पर एक और नई जंग शुरू करते हैं, ज़ाहिर है वो अवाम तो नहीं करेगी ना, वो तो स्टेट ऑफ पाकिस्तान करेगी ना। तो फिर भारत का जो रिस्पॉन्स आएगा वो मतलब पूरे पाकिस्तान पे आएगा ना। वो ऐसा तो नहीं होगा कि वो पाकिस्तान आर्मी से लड़ेंगे। मैं एक मिसाल दे रहा हूँ।
ये वाली जंग Hamas ने इम्पोज की है और ये जंग नहीं है सिर्फ, ये जंग भी है, खौफनाक टेररिज्म भी है। आज भी Hamas रॉकेट फेंक रहा है इसराइल पे, तो जाहिर है जंग में फिर जवाबन इसराइल भी तो रॉकेट फेंकेगा ना। आ, अब इसराइल की ताकत Hamas की और फ़लस्तीनियों की ताकत से कई सौ गुना बड़ी है।
जंगों में हमेशा ऐसा ही होता है।
तो या तो Hamas के ख़िलाफ़ आम फ़लस्तीनी या वहाँ पे कुछ और फ़लस्तीनी ग्रुप भी हैं, ऐसा नहीं है कुछ और फ़लस्तीनी ग्रुप नहीं है, वो खड़े हो ना, फिर कहें कि भाई ठीक है हम इसराइल के भी हक में नहीं हैं, लेकिन सबसे पहले इस Hamas की जलालत को हम ख़त्म करेंगे क्योंकि ये हमें सबसे ज़्यादा तंग करते, खड़े होना फिर। अब जब वो नहीं खड़े हो रहे तो फिर वो आम फ़लस्तीनी नहीं रहे, वो बदकिस्मती से सफ़रर हैं। I understand should not be sufferer, but unfortunately वो फिर Hamas और उन जैसे ग्रोहों के के आलाकार भी तो बने हुए हैं ना, या उनके आइडियाज़ को बाई भी तो करते हैं ना। अब ये जंग मतलब ऐसा तो नहीं है कि इसराइल कोई यूनिलैटरली जंग कर रहा है। भाई Hamas ने जंग शुरू की है गज़ा की तरफ से, फ़लस्तीनियों की तरफ से, तो फिर अब जाहिर है उनका जवाब जो आएगा उसमें वो फिर ऐसा तो नहीं है कि वो वो कहीं से ढूंढेंगे Hamas वालों को। अगरचे वो वैसे ऐसा कर रहे हैं, उनकी कोशिश यही है कि कोलैटरल डैमेज कम हो, लेकिन वो इतनी छोटी सी पट्टी में 2.3 मिलियन लोग रहते हैं। वो जो उनके पास इंफॉर्मेशन है इसराइलियों के पास, वो उसके तहत वो Hamas के लोगों पे अटैक कर रहे हैं। उन्होंने नेटवर्क सुरंगों का बिछाया हुआ है, तो उसमें सैडली आम फ़लस्तीनी बेचारा मर रहा है। तो अब फ़लस्तीनियों को भी सोचना है कि आफ्टर ऑल वो कब तक ये Hamas जैसे जहादियों के हाथों में खेलते रहेंगे। मैं आपको दावे से कहता हूँ, आज फ़लस्तीन में कोई दो चार अक्लमंद ग्रुप पैदा हो जाएं, फ़लस्तीनी ग्रुप अक्लमंद अगर हो जाएं, तो वो अमेरिका को, यूरोप को बिठा के ये इसराइल के साथ मामला तय कर सकते हैं, मगर उनको ये शर्त देनी होगी और उस पर अमलन साबित करना होगा कि कोई फ़लस्तीनी टेररिज्म नहीं करेगा। तो इस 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 वचन के बगैर और इस इंश्योरेंस के बगैर और अमली तौर पर दुनिया को साबित किए बगैर वहाँ पे ये फ़लस्तीनी अपने लिए अमन की फ़ज़ा कायम नहीं कर सकते।
चलिए आखिर में थोड़ी सी बातचीत पाकिस्तान के हवाले से। पाकिस्तानी क्रिकेटर्स, सेलिब्रिटीज़ और सियासतदान इसराइल के ख़िलाफ़ बहुत बोल रहे हैं, इस पर आप क्या तबसरा करेंगे? आप इस सूरत हाल को कैसे देखते हैं?
देखिए, इस पे मैं तबसरा करने से पहले अपने प्रोड्यूसर से कहूँगा कि एक वीडियो क्लिप दिखाएं जिसमें पाकिस्तान के एक सेनेटर क्या कहते हैं और वही पाकिस्तान में अनफॉर्चुनेटली एक माइंडसेट है और उस माइंडसेट पे मैं आगे खुल के बातचीत करूंगा, लेकिन हम चाहेंगे कि वो वीडियो क्लिप्स हमारे व्यूअर्स देखें।
Hamas ने साबित किया। Hamas ने क्या साबित किया? Hamas ने एक साबित किया कि इसराइल नाकाबिल शिकस्त नहीं है। चंद सौ नौजवानों ने दुनिया की बड़ी जंगी मशीन, उनके खलाई सैयारे, उनके जासूसी निजाम, सबको नाकाम बना दिया। दुनिया को बता दिया कि जिहाद का, ईमान का, अकीदे का तोड़ कोई चीज नहीं है। पहली बात यह साबित की। दूसरी बात यह साबित की कि इसराइल को मुस्लिम ममालिक तस्लीम कर रहे थे। इसराइल ने कहा था कि चंद चंद दिनों में सऊदी अरब हमें तस्लीम कर लेगा और उसके बाद लंबी लाइन लगेगी, तमाम मुसलमान ममालिक हमें तस्लीम करेंगे। Hamas ने यह मंसूबा गारत कर दिया। Hamas ने इसराइल को तस्लीम करने के सारे मंसूबे खाक में मिला दिए। अब कोई माई का लाल भी इसराइल को आलम इस्लाम के अंदर तस्लीम नहीं कर सकता। और Hamas ने साबित कर दिया कि कम मिन फियतिन कलीलतिन गलबत फियतन कसीरतन बिइज़निल्लाह। अल्लाह की मदद हो तो बहुत थोड़े लोग बहुत बड़ी कुव्वत और ताकत के ऊपर गालिब आ सकते हैं। उम्मत को उन्होंने उम्मीद दिया, उम्मत उम्मत को उन्होंने हौसला दिया।
आपने और व्यूअर्स ने ये माइंडसेट देखा। ये गवर्नमेंट का एक आदमी है, यानी सेनेटर है पाकिस्तान में, और ये गालब गालबन जमात इस्लामी से इनका ताल्लुक है। मैं दावे से कहता हूँ कि जमात इस्लामी ही नहीं, बड़े बड़े जो वहाँ पे लिबरल मॉडर्न्स कहते हैं ना, ये सेलिब्रिटीज़ की आपने बात की, ये सब भी इसी माइंडसेट के हैं। क्या कह रहा है ये शख्स? ये शख्स ये कह रहा है कि खुदा की मेहरबानी से चंद सौ Hamas के अजीम लोगों ने इसराइल जैसी बड़ी ताकत को नीचा दिखा दिया। ये कह रहा है ये शख्स। ये पाकिस्तान का ओवरऑल माइंडसेट।
आपसे एक सवाल यहाँ पे मैं करना चाहूँगी। पाकिस्तान 1947 में बना और इसराइल की स्टेट 1948 में बनी, तो 70 साल, छिहत्तर, पचहत्तर साल से ये स्टेट अपनी जगह मौजूद है। इसको तस्लीम किया जाए या ना किया जाए, ये स्टेट अपनी जगह मौजूद है और उसके हुक्मरान मौजूद हैं। तो क्या ये सब जो बातें हैं ये कोई मेक सेंस करती है?
नहीं नहीं, वही मैं कह रहा हूँ। पहली बात यह है कि इन इन पाकिस्तानी सेनेटर्स और पाकिस्तानी लीडर्स, सेलिब्रिटीज़ की औकात ही क्या है। पहली बात तो ये कि किसी देश को तस्लीम करें या ना करें, who cares about them, ठीक है, दुनिया में।
यूनाइटेड नेशन में बैठा हुआ Israel as a independent state. अच्छा चलिए, मैं ये स्टेट की बात भी छोड़िए, ये शख्स का जो माइंड सेट है ना, वो स्टेट को तस्लीम करने से कहीं ज़्यादा खौफनाक है। यानी जो दुनिया की बदतरीन टेररिज्म हमने अभी ये इसराइल में देखी Hamas की, उसको ग्लोरीफाई कर रहा है। ठीक है, यही हाल पाकिस्तान के क्रिकेटर वो मोहम्मद रिजवान का था। वो इंडिया में कहीं था और उसने कहा कि मेरी कोई पता नहीं श्रीलंका के ख़िलाफ़ मैच की जो जीत है मैं डेडिकेट करता हूँ गज़ा के ब्रदर्स एंड सिस्टर के लिए। ज़रा अंदाज़, मैंने सोशल मीडिया पे पाकिस्तान की बड़ी बड़ी एक्ट्रेसेस की जो बड़ी मॉडर्न कहते हैं, वो रोने धोने देख रहा हूँ कि जी ओ इसराइल को तो हम नेस्तो नाबूद कर देंगे। यहाँ तक मैंने मॉडल्स के और बड़े बड़ी अजीब व गरीब किस्म की एक्ट्रेसेस का मैं देख रहा हूँ। यानी मैं ये कह रहा हूँ कि जमात इस्लामी से लेके so called modern, so called जो है पार्टी गोअर गर्ल्स जो हैं, हर तरह की पार्टी गोअर्स, वो मैं देख रहा हूँ। तो जब पूरी कौम का माइंड सेट ऐसा होगा, मैं ये नहीं कहता कि हंड्रेड परसेंट ही ऐसे ही है, हम भी पाकिस्तान से आए हुए हैं, हमारा भी ओरिजिन है, हमारी तरह के सोच भी रखने वाले पाकिस्तान में को दो चार परसेंट होंगे, लेकिन शायद दो चार परसेंट में ज़्यादा ही कह रहा हूँ, हार्डली एक परसेंट ही होंगे तो बड़ी मेहरबानी होगी। लेकिन 99 परसेंट चाहे वो पार्टी गोअर हो, चाहे वो इमरान खान की ये वो जो जलसे होते थे उसमें जाके भंगड़ा डालने वाले लड़के लड़कियां हों, चाहे ये जमात इस्लामी का सैनेटर हो, चाहे पाकिस्तान की सरकार में बैठे हुए और लोग हों, ये सब के सब इसी माइंडसेट के हैं। और ये वो लोग हैं जिन जो अपने ही मुल्क में जिन्होंने मुसलमान बलोचों के साथ सुबह शाम ज़्यादती करते हैं, मुसलमान पश्तूनों के साथ ज़्यादती करते हैं, मुसलमान सिंधियों के साथ ज़्यादती करते हैं, मुसलमान मुहाजिरों के साथ ज़्यादती करते हैं और मुसलमान बंगालियों का इन्होंने कत्लेआम किया था। ये वो लोग हैं। और उसके बाद ये इस्लाम की बालादस्ती और इस्लाम की जो है फ़ौक़ियत के लिए Hamas को अप्रिशिएट करते हैं। अब देखिए, बहुत सारे जो प्रोटेस्ट हो रहे हैं, मेरा उनसे जो इशू प्रो पैलेस्टाइनियन प्रोटेस्ट यहाँ कनाडा में भी हो रहे हैं, लंदन में भी। अच्छा, वो उनका एक अजीब सा है जी, हम Hamas की बात नहीं कर रहे, हम जी बात कर रहे हैं फ़लस्तीनियों के हकूक़ की और इसराइल के मज़ालिम की। अच्छा ठीक है भाई, आपका पॉइंट ऑफ व्यू, आपको बात करने का हक है, लेकिन मेरा उनसे ये पूछना है कि Hamas के ख़िलाफ़ क्यों नहीं बोलते, जिसने ज़्यादा तबाही बर्बादी फ़लस्तीनियों के लिए की है। सिर्फ Hamas नहीं, जितने ये जहादी ग्रुप्स हैं और इवन थोड़े से कम जहादी ग्रुप भी, जैसे ये पीएलओ वगैरह भी थे, तो क्या इन्होंने फ़लस्तीन के लिए कारनामा अब तक किया है? इस सारी सूरत हाल में जब तक मुस्लिम्स खड़े नहीं होते और ये जहादियों के ख़िलाफ़ नहीं बोलते, तब तक इनकी बेहतरी नहीं होगी। भूल जाइए इसराइल की बेहतरी, वो तो इसराइल, वेस्टर्न वर्ल्ड, भारत खुद इस काबिल हैं, चीन, रूस खुद इस काबिल हैं कि अपने मफादात का कर लें, उनको इनकी कोई परवाह नहीं है, उनके इनके नारों के, इनके इस तरह बोलने बकने की उनको कोई परवाह नहीं है। They are capable of protecting their self. हो जाते हैं इशू, नाइन इलेवन हुआ, अभी ये Hamas का टेररिज्म हुआ, लेकिन they are capable of building their societies way better than these you know sort of so called ये जो इस्लामिस्ट कंट्रीज हैं। खुद इनके अंदर अब देखिए ये जीसीसी के जो ममालिक हैं ये बड़े स्मार्ट लोग हैं, मैं इनको अप्रिशिएट करता हूँ। I have lots of हाँ I have lots of respect for Mohammed bin Salman, UAE की लीडरशिप, बहरीन की लीडरशिप, ये लोग बहुत बेहतर हो गए हैं, मॉडरेट हो गए हैं और ये ठीक है पब्लिक कंजम्पशन के लिए कोई थोड़ी बहुत बात कर देते हैं, अदरवाइज इनके मुल्कों में ये जो इस तरह के ये जो प्रोटेस्ट हो रहे हैं ना फ़लस्तीन, ये Hamas के हक में, उसकी कोई गुंजाइश नहीं।
Very practical, very practical.
ये करके दिखाएं ज़रा अपने ही मुसलमानों में, मुसलमान मुल्कों में ये ज़रा करके दिखाएं, ये सब के सब डिपोर्ट होंगे। ठीक है। तो सिचुएशन ये है कि ख़ुद इनके अपने जो कुछ मुसलमान मुल्क हैं जीसीसी के कंट्रीज, वो तो इतने समझदार हो गए हैं, बहुत बेहतर हो गए हैं, और इनका ये हाल है कि अमेरिका, कनाडा, यूरोप में रहते हुए ना हमाकतें कर रहे हैं और Hamas की डायरेक्ट या इनडायरेक्ट ग्लोरिफिकेशन कर रहे हैं।
मुझे आपकी ये बात अच्छी लगी कि इस वक्त डायर नीड है globally condemnation of terror and stop glorifying terror.
और उसमें सबसे जो इंपॉर्टेंट बात है ना कि वो मुसलमानों को करना होगा, क्योंकि खुद ये कहते हैं, बार बार कहते हैं कि टेररिज्म ने हमें बर्बाद कर दिया, यकीनन आपको बर्बाद किया, तो फिर आप होश के नाखून क्यों नहीं लेते? अच्छा, फिर ये कहेंगे जी वो नहीं, सबसे बड़ा जो टेररिस्ट एक्टर है दुनिया वो तो इसराइल की स्टेट है, फिर अमेरिका है, फिर ये वेस्टर्न वर्ल्ड है, फिर इस तरह की तौजीहात। अच्छा, वो हैं भी फ़र्ज़ कीजिए, जो आपके घर में बैठे हुए टेरर हैं, जो आपको ही खा रहे हैं, पहले उनको तो ख़त्म कीजिए ना।
लेकिन ये तो डिलेमा ऑफ पावर भी होता है, इसको हम पावर डिलेमा भी कहते हैं। पावर के अपने रूल्स होते हैं, जैसे बादशाहत के अपने रूल होते हैं, जैसे हुकूमत के अपने रूल्स होते हैं। ये सब बातें एग्जिस्ट हो रही होती हैं, लेकिन उसके साथ साथ आपको बायलेटरल इंटरेस्ट के तहत भी चलना होता है, सोल्यूशन निकालने होते हैं।
देखिए, ये जो पावर के डायलेमास हैं वो अपनी जगह पे हैं, यहाँ पर तो अक्ल का घाटा है, यहाँ पे तो माइंड सेट का मसला है। मैं सिर्फ पावर कॉरिडोर की बात नहीं कर रहा, मैं आम लोगों की, सेलिब्रिटीज, क्रिकेटर, ये जो आम जनता सोशल मीडिया पे बैठी हुई है, भाई को अक्ल कर लो। इवन मीडिया ये जो इन मुल्कों का है, जैसे सीरिया का होगा, सीरिया खुद हालांकि खौफनाक टेररिज्म से गुजरा, अब इराक होगा, इस तरह के, ईरान सबसे ज़्यादा खौफनाक, खैर वो तो बियॉन्ड रिपेयर वाली इस वक्त सिचुएशन है अनफॉर्चुनेटली ईरान की तो। अब पाकिस्तान भी बियॉन्ड रिपेयर वाली सिचुएशन पे है, तो इनको तो होश के नाखून उठाने चाहिए ना। अब कश्मीरी मैंने देखा वो जम्मू कश्मीर में कश्मीरी मुसलमानों के फ़लस्तीनियों के हक में निकल रहे हैं। यार जो टेररिज्म खुद कश्मीरी मुसलमानों ने पाकिस्तान से आके और वहाँ पे रहने वाले जो कि उसका किसने सबसे ज़्यादा खमियाजा भुगता? कश्मीरी मुसलमान बहन भाइयों ने जो वहाँ पे रहते हैं और ऑफ कोर्स हिंदू पंडितों ने भी बहुत खमियाजा बेचारों को, तो वो तो अननेसेसरीली इसमें आ गए ना। तो ये ऐसी खौफनाक सिचुएशन। अच्छा, फिर मैं आखिर में चलते चलते इस बात की भी निशानदेही करूँगा। फिर इनका ये कहना होता है कि जी ये जो टेररिज्म है Hamas की, ये इसलिए हो रही है कि अमेरिका इनको दबा रहा है, इसराइल इनको दबा रहा है, तो ये वीक लोग हैं, वीक लोगों का टेररिज्म सबसे बड़ा हथियार है। तो मैं इनसे पूछता हूँ कि वो जो अभी दो तीन हफ्ते पहले सवा लाख आर्मीनियन निकाले हैं आज़रबाईजान ने नगार्नो काराबाख से, एक शख्स नहीं वहाँ पे रहा, मतलब कहने की हद तक जो होता है मुहावरा, अब वो सवा लाख तकरीबन वहाँ से निकाल दिए। तो किसी वो आर्मीनियन ने को बम बांधा अपने सीने पे और जाके खुदकुशी की, सुसाइड बम किया कि यार आपने हमें निकाला, हमारे पास अब हम वीक हैं तो हमारे पास कोई और हथियार नहीं है। या किसी हिंदू पंडित ने जिसको निकाला था पाँच लाख को जहादियों ने, तो किसी आज तक कोई हमने वाकया सुना कि किसी हिंदू पंडित ने ये वाकया किया? इवन किसी हमने इसराइली के बारे में वाकया सुना कि जी हमारे ऊपर ये ये टेररिस्ट एक्ट होते हैं, आज हम भी सुसाइड अटैक करेंगे? ये सोचने वाली बात है कि ये फिर क्यों माइंडसेट है कुछ लाख या कुछ करोड़ लोगों का, अनफॉर्चुनेटली 1.7 बिलियन मुसलमानों में से जो हमारे, हम भी उसी उन्हीं से ताल्लुक़ रखते हैं, क्यों ये माइंडसेट है? ठीक है, बम फोड़ने वाले कोई चंद हज़ार या चंद लाख होंगे, मगर चंद चंद क्या, बहुत सारे करोड़ों का ये माइंडसेट है। तो आखिर में मैं अपना जुमला ये कहते हुए वाइंड अप करता हूँ आज की बातचीत कि अनफॉर्चुनेटली ये जो पागलपन है, ये जो इर्रेशनैलिटी है, जब तक ये हमारे मुस्लिम मैसेज से नहीं जाती तब तक मसाइल ठीक नहीं होंगे। हमारे मुस्लिम मैसेज को एटलीस्ट सऊदी अरब, आज के सऊदी अरब, यूएई से ही सीख लेना चाहिए। मगर वो ये ये सेनेटर कह रहा है कि Hamas ने कितना अजीम काम किया कि भाई सऊदी अरब के साथ मुआहदा नहीं होने दिया। यानी ये इतने इतने ये अनबिलीवेबल इनका माइंडसेट है, इर्रेशनल लोग, और जो दुनिया के लिए नुकसानदेह बातें उनको सेलिब्रेट करते हैं।
आज का बिला तकल्लुफ़ तबसरा करने का बहुत शुक्रिया। आज का बिला तकल्लुफ़ शो Tahir Gora और मेरे साथ देखने का बहुत शुक्रिया। आप हमारे TAG TV के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। हमारे इसी चैनल पर मौजूद डोनेट के बटन को दबाकर आप पैट्रियन, PayPal या क्रेडिट कार्ड के जरिए डोनेट कर सकते हैं।
Subscribe TAG TV YouTube channel and press the notification button.